पौष शुक्ल पुत्रदा एकादशी व्रत कथा। भगवान कृष्ण बोले, हे धर्मपुत्र, paush mas ke shukl paksh की एकादशी का नाम पुत्रदा है। पुत्र की कामना करने वाली है। इसके महात्म्य की कथा ऐसे है। एक समय भद्रावती नगरी में संकेतात्मक राजा राज्य करता था। उसकी स्त्री का नाम सभ्या था। विश्व विभूतियों से भवन भरा था। द्वार पर चिंतामणियों का प्रकाश था, परंतु राजा की आँखों में अंधेरा सा प्रतीत होता था, कारण कि उसके पुत्र नहीं था और वह स्वर्ग के सुखों को नरक के समान कहता था। पुत्रेष्टि यज्ञ हजारों किए, सफल एक न हुआ और देवताओं को लाखों प्रणाम किया, आशीर्वाद एक न मिला। बेचारा हार गया और बुरे विचार करने लगा, क्या करूं, विष खा लूं, भूत बन जाऊं तो अच्छा है, परंतु यह चिंता अच्छी नहीं। फिर विचार करने लगा, आत्मघात करना महापाप है। इस चिंता से छूटने का उपाय वनवासियों से पूछूं। घोड़े पर सवार होकर वन विहार करने लगा। पशु पक्षी इत्यादि जीवों को पुत्रों के साथ खेलते हुए देख मन में कहने लगा, मेरे से यह भी सौभाग्यशाली है। आगे चला तो एक सरोवर मिल गया। उसमें मछलियाँ, मेढक इत्यादि पुत्रों के साथ विलास कर रही थी। विचार किया कि यह भी मेरे से अच्छे हैं। सरोवर के चारों तरफ मुनियों के आश्रम थे। राजा घोड़े के से उतर कर मुनियों की शरण में गया और प्रणाम कर पूछा, आप कौन हो? मुनि बोले, हम विश्व के देवता हैं। इस सरोवर को पतित पावन समझकर स्नान के लिए आए हैं। आज पुत्रदा एकादशी पर्व है, जो पुत्र की इच्छा पूर्ण करता है। राजा बोला, क्या यह दिव्य फल मुझे व्रत करने से मिल जाएगा? विश्वदेव बोले, हमारी बात सत्य होगी, परीक्षा करके देख लो। राजा ने श्रद्धा से पुत्रदा एकादशी का व्रत कर रात्रि को जागरण किया। प्रातः भवन में चला गया। नौ मास के बाद उसके पुत्र उत्पन्न हुआ। राजा के दिव्य में धैर्य मिला, पितृ भी प्रसन्न हो गए। कथा को सुनने से भी स्वर्ग मिलता है। फलाहार इस दिन नारायण जी की पूजा की जाती है। इस दिन बछड़े का बछड़े की माँ गौ के दूध का सगार लिया जाता है। बोलो विष्णु भगवान की जय, ब्रह्मा विष्णु महेश्वर की जय।